जम्मू कश्मीर के डोडा जिले में 12 जून को हुए आतंकवादी हमले के सिलसिले में पुलिस ने 4 लोगों को हिरासत में लिया है। सूत्रों ने बताया कि गंदोह के तंता इलाके में कोटा टॉप पर 12 जून को हुए आतंकवादी हमले में कथित संलिप्तता के लिए 4 संदिग्धों को हिरासत में लिया गया है। मामले की आगे की जांच के लिए उन्हें जिला मुख्यालय स्थित संयुक्त पूछताछ केंद्र में स्थानांतरित कर दिया गया है।
रखे हम लोग सिक्योरिटी फोर्सेज और सभी जितने भी हमारी एजेंसीज हैं यहाँ पे अलॉन्ग विद जेके पुलिस, और हम लोग सभी इस पे काम कर रहे हैं। और जैसा कि आपको पता है कि लगातार कॉर्डन सर्च ऑपरेशन जो हमारे एरिया में डोडा में चल रहे हैं। नियर बाई ही गांव है वहाँ पे टांटा ब्राह्मण करके, तो वहाँ के लोग हैं वो तीनों, उनको अरेस्ट किया हमने। जिन्होंने।
जम्मू कश्मीर के चनाब वैली के डोडा जिला में जिस तरह से पिछले कई दिनों से मिलिटेंट्स का अलर्ट जारी है और आपको बताते चलें कि security forces, Jammu Kashmir police, army, paramilitary forces की जानिब से भी सख्त कार्रवाई की जा रही है। सिक्योरिटी फोर्सेस अलर्ट पे हैं और एक के बाद एक मिलिटेंट्स को शेल्टर देने वाले जो लोग हैं उन्हें अरेस्ट किया जा रहा है। आपको जिसमें एक का नाम सफदर, मुबशिर और सजाद के रूप में सामने आया है। ये तीन लोग मिलिटेंट्स को शेल्टर प्रोवाइड करते थे और गाइड करते थे और इसी को ध्यान में रखते हुए paramilitary forces, Jammu Kashmir police, army और अदर एजेंसीज ने इन्हें धर दबोचा है। ये डोडा की एक बहुत बड़ी अपडेट है। मिलिटेंट्स को जो भी शेल्टर प्रोवाइड करेगा या जो गाइड करेगा तो इस तरह के हालात पर इन लोगों के साथ इस तरह की कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। डोडा से।